2017 में दुनिया के सबसे तेज इंसान उसेन बोल्ट अपनी जिन्दगी के लास्ट रेस में पाटिसिपेट करते हैं लेकिन उस दिन कुछ ऐसा हो जाता है जिसे सालों तक नहीं भुलाया जा सका इस बार उसेन बोल्ट को गोल्ड मेडल लेने के लिए 100 मीटर फाइनल रेस में 7 ओपनेंट्स के साथ रेस करना था रेस स्टार्ट होते ही सभी खिलारी जी जान लगा कर दौरता है लेकिन चौकाने वाली बात की इस बार फर्स्ट प्लेस अमेरिकन रेसर जस्टिन गेटलिन लाते हैं और लीजेंड उसेन बोल्ट थर्ड प्लेस लाते हैं